पूरी होंगी और लोगों के मन में भारती जन्ता पार्टी के प्रती एक विश्वस्निता का भाव जागेगा और इससे आने वाले लोग सभा चुनाओं में भी भारती जन्ता पार्टी ग्यारा की ग्यारा सीटे जीत कर आएगे और इसी पर अधिक जानकारी के लिए सीदे हम रायपूर के रोकर लेते हैं हमारे सेयोगी रायपूर से योगल तिवारी जुड़ गया है इस समय यूगल कल सुशासन दिवस पूरे देश में बीजेपी मनाने जा रही है और किसानों के लिए बला दिन कल 36 कर में होने जा रहा है और इसी के साथ ही बीजेपी अप्ता एक और वादा पूरे करेगी मोदी की गारंटी को देखा देखे पूर प्रधान मंतरी स्वर्गी अटल विहारी बाजपई की पुण्यति थी कल है और उसको पूरा देश सुशासन दिवस के रूप में बनाता है और वैसे भी जो किसानों के दो साल के बोनस देने का वादा बीजेपी ने किया था किसी कारण वस हो जारी नहीं हुआ था तो लगभग 12,00,00 किसान है उन सभी किसानों के खातों में एकमुस्त जो रासी है जो बकाया बोनस है वो कल बीजेपी एक भब्य आयोजनों के साथ खाते में ट्रांसफर करेगी और जिस करें से ये कहा जा सकता है कि बीजेपी के मेरि फेश्टों में ये वादा था कि जैसे परदेस के सभी किसानों को एक बड़ी जो रासी है वो हस्तान तरित किया जाएगा और सीधे एक लिक के माइधम से उनके खातों पर ये रासी है वो चली जाएगी लगब बारा लाग ऐसे किसान हैं जो जिन्हें बीजेपी ने पहले वादा किया था अब उन किसानों के लिए एक बड़ी राहाद बिहारी वाजपे के जैन्ती को बीजेपी सोशासन दिवस के रूप मनाने जा रही है जिसको लेकर अंबिकापुर में जिला प्रशासन ने तैयारियां पूरी करनी है इस बार सोशासन दिवस पर सरकार किसानों को दो साल का बकाय बोनस देगी जिससे प्रदेश के किसान का पूरु प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपेई को 36 गड़ का जना कहा जाता है उनकी जैनती पर 36 गड़ सरकार किसानों को सौगात देने जा रही है बीजेपी सरगुजा जिले के एक लाग से जादा किसानों को करीब 193 करोड एक सट लाग रुपे बकाय बोनस की तौर पर भुकतान करने जा रही है बोनस को लेकर किसान काफी उस्चाहित है 25 दिसंबर को पूर प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपेई की जैनती पर सुशाशन दिवस के रूप में राज्य के सभी जिलो एवं ग्राम पंचायतों में मनाई जाएगी सरगुजा केलेक्टर कुंदन कुमार ने ग्राम पंचायतों में पहले से निर्मित अटल इस्थम्प की साफ सफाई और आवश्यक मरंबत कराने के निर्देश दिये थे वहीं पीजी कॉलेज के ओडिटोरियम में जिला सतर्य कारिक्रम भी आयोजित किया जा रहा है जिसकी तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है मानिय अटल विहारी बाजपेई जी जो 36 गड़ के जनर्थ है उनके तैल चीतर पे माल्यारपण जो है मानिय जन्परतिनीरियो द्वारा अधिकारियो द्वारा किया जाएगा ये कारिक्रम सबेरे मॉर्निंग में होगा उसके बाद दोपहर में बारव बजे के आसपस मानिय मुख मंत्री जी जो धान बोनस का वितरन कारिक्रम है 2014-15 और 15-16 जो जिसकी संख्या किसानों की संख्या करीब जिले में 31,000 है और करीब 65 करोड की जो है बोनस वितरन की राशी मानिमुख पंत्री जी द्वारा किसानों के खाते में जो है ट्रिकल के मादम से अंत्रित की जाएगी उसका जो जिला स्तर का कारकम है वो पीजी कॉलेज ओडिटूरियम में है अटल सुशाशन दिवस के लिए जिला प्रशाशन ने लगभग तैयारी पूरी कर ली है करीब 328 अटल इस्तंभो की साफ सफाई कर ली गई है वहीं के साथ दो साल के बकाय बोनस के मिलने से काफी खुश नजर आ रहे है श्रवंट महंत न्यूज 18 अंबिकापुर मुख्यमंत्री विश्रुदेव साय अपने दो दिफसी दिल्ली दोरे से आज रायपुल लोटे राजधानी पहुंचे मुख्यमंत्री ने कहा कि पीम मोदी समयत अन्य किंद्रिय निताओं से मुलाकात कर 36 गल की विकास योजनाओं पर बात की है विकास की कारियों के लाव साथ सोजन में मुलाकात हुई है सबसे एकी दिन में मुलाकात हुई है और यह सोजन में मुलाकात थी सपत गरहन के बाद पहला हमलों का दिल्ली दोरा था तो सभी लोगों ने हमलों का अशिरवाद दिया है सुबकामनाई दी है और एके संब्रिद 36 गड़ खुसहाल 36 गड़ और भैमुक 36 गड़ बनाने में पूरा सहयोग करने का आस्वासन दिया है हा कल 25 दिसंबर है शत्यगड के निर्माता और भारती जनता पार्टी के संसापक स्रदेह अटल विहारी बाजपी जी का जन दिन है जिसको हम लोग सुशाचन दिवस के रूप में मनाते हैं और मोदी की गारंटी में हम लोग का वादा था कि दो साल का बोनस शत्यगड के करीब 12 लाग किसानों को देंगे और आप लोग को बताते हुए गौरो हो रहा है कि कल पूरे प्रदेश के करीब 12 लाग किसानों को दो साल का बोनस उनके काउंट में भेजा जाएगा कि अधर दिल्ली दौरे से लोटे प्रदेश बीजेपी के अध्यक शिकरंद सिंग देव ने कहा कि आधार ने प्रधान मंत्री नरंदर मोदी ग्रहमन प्रिमत्षा राष्टी अध्धक जेपी नड्या के साथ एक बैठक आयश्यूत की गई थी जिसमें आगावी चुनाओं को लेकर रणनेतियां तयार की गई है साथी संग अटनात्मक रूप से आगामी कारिटम को लेकर रणनेतियां बनाए गई है कि आगे राष्टी पदादीकारी प्रिश्ट कांट के साथ आधनी परदान मंत्री जी नरेंदर मोदी जी आधनी गिरा मंत्रया मिशा जी और राष्टी अध्यक जी गई सब्सक्राइब कर दो दिन की ये बैठर थी जासे पदावी कारी होती है और संगत हाथमत विश्यों पर आगामी कारी योजनता और विस्तिरित बात्चीत सभी से वृत्वरतां प्रांट वापी उसी शेकर दो दिन की एगती है लगातार समाज इस प्रकार से रचनात्मक्त कारीक्रम लगातार करते हैं और आज इस प्रकार से इवाओं को मंच दे कर उसकी प्रतिभा को बाहर लेकर आना ये लगातार साहू समाज करता रहा है मजीला साहू संग राजनान जांग को इस साहना रायोजन के लिए बहुत बढ़ाई और सुबकामनाई देता हूँ साहू ने कहा कि केंदर के सहयोग से 36 गल की खुशाली के लिए काम करेंगे वहीं कॉंग्रिस पर तंज कस्ति हुए कहा कि धीरे धीरे प्रदेश में कॉंग्रेस आप्रसंधिक हो रही है मोधी विरोद के उत्सामें देश का विरोद करने में विपक्षी डल नहीं चुक रह है कि माननी मुख्य मंत्री जी का यह विशेशा दिकार है मंत्री मंडल का गठन करना मंत्रियों के विभाग जिर्धारित करना पर मुझे लगता है कि बहुत जल्दी मंत्रियों के विभागों का अबंटन हो जाए धीरे धीरे करके देश में प्रदेश में कांग्रेश प्रसांगिक हो रही है मौधी विरोद के उत्साह में देश का भी विरोद करने से कांग्रेश पालिटी और इपक्षी डल नहीं सूक रहे हैं पूरा देश इनके कामों को देख रहा है कि किस प्रकार से ये लगातार देश के हीतों के भी पूरित काम कर रहे हैं और इसलिए जंता इन्हें कड़ी सबक सिखाने वाली है आने वाले लोगसभाज चुनाव में देश की जंता इन्हें कड़ी सबक सिखाएगी और एक बार फिर मानिनिये नरेंद्र मोजीद जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे धमतरी लोटे प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष करण सिंग देव और मंत्री केदार कश्यप का जूरदार स्वागत हुआ इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष करण सिंग देव ने सचिंग पाइलट को 36 गड़ कॉंग्रेस का प्रभारी बनाय जाने पतलंज कसा उन्हों इस गड़ की सभी 11 सीट है बीजेपी जीतने वाली है लोकसवा चुनाओ में अबहार है और लोकसभा में भी उनका शिरुवात पर यहां से लोकसभा में आएगी होता है और इसी तोर से हमारे वरिष्ट है और उनका हमारे देखे इसके संदर में पाने मुक्त मंतरी जी बता पाए राइपुर में पीसी सी चीफ दीपाग बैज ने बीजेपी पर जमकन निशाना साधा कहाई यह सिर्फ चनाओ के लिए प्रोपेगंडा बनाते हैं इनके पास राम मंदर के लावा कोई मुद्दा नहीं कि 36 गड़ के किसान 36 गड़ के लिए रीड की हटी है और कल क्यूं जे दिन पहला के मिनिट मिटिंग वा उसी दिन करना से और हम तो कह रहें कल मैंने चिटी बिली का पत्र बिली का मने मुख्यमंद्री जी को 31 सो रुपए समर्थन मूलिस की खरिदी के लिए सासन तक्काल आदेश करना चाहिए ताकि किसानों को एक बड़ी रहात मिले और किसानों को कम से कम एक हिम्मत मिले लेकिन सरकार गटन होने के बाद अभी तक ऐसा हुआ नहीं पीसी से चीफ दीपक बैच के बयान पर मंत्री ब्रजमोन अगरवाल ने बलटवार किया उन्होंने कहा कि अभी तो सरकार के 15 ही दिन हुए हैं अभी से कॉंग्रेस सी घवराय हुए हैं जिस दिन अयुद्या में भगवान श्री राम की प्राम प्रतिश्था होगी उस दिन कॉंग्रेस का सफाया हो जाएगा ब्रजमोन अगरवाल ने सचिन पाइधर को प्रदेश प्रभारी बनाय जाने के मुद्दे पर भी निशाना साधा अभी तो 15 दिन हुआ है वो इतने डरे और घवराय हुए है जब 22 जनवरी को अयुद्या में विश्व के जननायक जन जन के मनमन के प्रणेता भगवान राम का और फिर से भव्य उनके जन्म स्थान पर मंदिर बन गया और उसका उस दिन फ्रान प्रतिष्ठा होगी मुझे लगता है कि उस दिन कॉंग्रेस का सफाया हो जाए बेरोजगारों ने तो उनको सबक सिखा दिया कि PSC का जो घोटाला है वो 36 गड़ के 20 लाक से जादा नौजवानों के भविस्ते को उसमें बरबाद किया है और बीजेपी के पहले राजिय पाजिजी के घोस्ना पत्न में कहा गया है कि हम यूपी एस्सी की तर्ज़ पर पारजर्सिता के साथ और पी एस्सी में भरती करेंगे यही युवाओं के लिए विश्वास का बहुत बड़ा कारण जया है कि दंदेंवाला में अकशनियों से मुठवएड हूई है सुकमा दंदेshoreला सीमावर्थिर लाके म 슴 दोनों तरफ से पार्ज़ दोनों तरफ से जोड़तार फार्ज़ वी दियार जीजवानों नकसर्यों के बीच हम उलों है जवानों बड़ी सफलता मिल सकती है ये खबर निकल कर सामने आ रही है तो सुक्मा से बड़ी खबर आपको उता रहे है सुक्मा दंतिवाला सीमावर्ती अलाके में नकसरियों और जवानों के बीच मुट्पेड हुई दोनों ही तरफ से जम कर फाइरिंग हुई दियार जी जवानों नकसरियों के बीच जम कर फाइरिंग हुई है और इस तबर यह मिल रही है कि जवानों को बड़ी सफलता मिल सकती है लगतार हम देख रहे हैं तुरक शबल के जवान नकसरियों को बैक फुट पर धकेले में लगे हुए हैं अधिक जानकारी के लिए हम बातशियत करेंगे हमारे संबादाता दिनेश कुप्ता जोड़े हुए हैं फोन पर दिनेश फिलाल क्या को जानकारी इस मुटबेड को लेकर जी मैं आपको बता दूँ कि आज पुलीस और नकसरियों के भी जबस जस्त मुटबेड हुई है यह मुटबेड सुक्मा और दंतेवारे के सिमावर्ती छेतरों पे हुई है यह जबबा कुना के इलाके में लगातार दोनों और से फाइरिंग हुई है ऐसा बताय जा रहा है कि दोनों और से जो फाइरिंग हुई उसमें नकसरियों को कहीं नकसरियों को कोई नुकसान पहुचा है और यह एंटी नकसरियों के साथ जवानों की मुटफेड हुई एंटी नकसरियों के साथ जवानों की मुटफेड हुई एंटी नकसरियों के साथ जवानों की मुटफ यहाँ जाएगा बैटर्ग में फैसला हुआ था, DRG के जवान और नकसलियों के बीच जमकर मुठफेड हुई है और मुठपेड के बीच खबार यह निकल कर सामने आ रही है कि जवानों को एक बड़ी सफलता मिल सकती है दंतिबाडा में नकसलियों से जवानों की मुठवेट तो ही जगदलपुर में आज एंटी नकसल आपरेशन को लेकर एक एहम बैटक हुई जिसमें DRG, ADG, EDIG, SIBIG बस्तर भी शामिल हुए दो घंटे से ज़्यादा वक्त चली इस बैटक में नकसली के तविदियों से नपटने की रणनीती बचरचा हुई है कॉडिनेशन सेंटर में हुई इस बैटक में नकसल आपरेशन को नए सरे से चलाने का फैसला किया है वर्तमान में नकसल आपरेशन की क्या कुछ परसिदी है और आगे में दिनों में किस रणनी दिखता है था हमको कारी करना चाहिए इस अंदर में आज एक समिक्षा बैटक हुई है पुलिस मुक्याले से DGP मो आदे, ADG नकसला आपरेशन यह हम संभा की सभी पुलिस अदिख शेकन आज बैटक में उपस्तित रहा और वर्श 2023 में अब तक क्या कुछ आमारा उबलती रहा और आना वला जो पांच मेने जो प्रहमो कुरूप से जो आपरेशन सीसन रहा इस दोरान हमको किस किस तरीके से आगे कारवाई करना चाहिए और हमरा क्या कुछ ताकत रहा किन इलाका मामनों का और बेतर काम करने के लिए गुंजाय से इन सब के बार में बारिक से डिसकेशन हो और हाल फिलाल में जो गटना करम भी गटित हुआ है इसको किस तरीके साम को आने बार साम में रुखदाम के लिए और जो गटना का अंजाम देना वाला जो महोदी करेक्ट क्लाफ और प्रभाई रूप से कैसा कारवाई कर सकता है इन सब तमाम विश्य पर काफी एक विस्तारूप से संक्षा पीटे हुई राइपूर पूलिस लगता गुंडा बदमाशों के साथ-साथ कबालियों पर भी नकेल कसना शुरू कर रही है बताया जारा कि पूलिस ने 18 कबालियों पर कारवाई की जिसमें हजारों कुडल कबाल भी सब्थ किया गया वहीं अलग-अलग मामलों में 64 गुंडा बदमाशों को किरफ़ार किया गया राइपूर में कबाली चोरी के लोहे और कबाल को खबाते हैं और अब पूलिस इन पर नकेल कसने का काम कर देगा पूलिस इन पर देगा अब अब भरतियों की मांग है कि ऐसाई भरतियों कारियों ने सुभाष स्रेडियूं से लेकर अंबेड का चौक तक रह दी नकाली अब भरतियों का आरोप है कि भरतियों में गड़बड़े की गई है लहाजा इसे रद किया जाएना चाहिए